तरबूज से जूस निकालने का नया ज़बरदस्त आइडिया फ्रेंड्स, ये देसीजुगाड़ देखते जाइए। बस तरबूज के पास जाइए, टैप खोलिए और ठंडा ठंडा कूल कूल ये जूस निकाल कर पीजिए और सबको पिलाइए। गर्मी इतनी पड़ रही है कि एक गिलास ठंडा ठंडा जूस मिल जाए, ड्रिंक मिल जाए, मज़ा ही आ जाए। और बिना मेहनत बिना मशीन के जूस इस तरीके से निकले तो क्या ही बात है। इस देसीजुगाड़ से देखिए मैंने इसको कैसे बनाया है, तो वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। आपसे यही रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। अगर पसंद आए ना वीडियो, ज़रूर लाइक शेयर करिएगा। ये वायरल वीडियो है तो इसको किस तरीके से बनाया जाता है कि दिन भर जूस ठंडा रहे और बिना मशीन के ये जूस बनकर तैयार हो जाता है। तो तरबूज का जूस ना कितना फ़ायदेमंद होता है ये तो हम लोग जानते ही हैं। तो यहाँ पर ये देखिए जो हरा वाला तरबूज होता है ये बहुत मीठा होता है इसका जूस। तो एक हमने लिया है यहाँ पर और देखिए इसको कैसे बनाकर तैयार करना है, तो वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है चाकू और चाकू की सहायता से ना जहाँ पर टॉप होता है ना उसकी तरफ हमें इस तरीके से ये देखिए थोड़ी दो इंच की दूरी पर कट कर लेना है पूरी इस तरीके से गोलाई में। तो ये देखिए इस तरीके से कट जाता है बहुत ही आसानी से। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये देसीजुगाड़ है। तो आपने शायद वीडियो देखा होगा तो कमेंट करके बताइएगा। तो ये वायरल वीडियो हो रहा है शॉर्ट, मैंने कहा चलिए इसका पूरा डिटेल में वीडियो बना कर दिया जाए। तो देखिए मैंने हटा दिया है। अब इसका कैसे जूस बनाना है बिना मशीन के, तो आपको क्या लेना है, एक चाकू ले लेना है। चाकू से इस तरीके से ये देखिए लाइन जैसी बना देनी है। तो जैसे आ, क्या होता है ना, हम तरबूज का ये देखिए हाफ कट के कट करके भी हम जैसे इसको काट काट के भी खाते हैं, मतलब अलग-अलग तरीके से इसको हम खाते हैं। लेकिन जूस इसका बनाकर ठंडा ठंडा कैसे पिएं और इसी में टेप जैसे कैसे एडजस्ट करें, वो मैं पूरा वीडियो शेयर कर रही हूँ आपके साथ। तो इस तरीके से देखिए मैंने कर लिया है और एक स्पून ले लिया है। और ये देखिए जो तरबूज है इसको देखिए मैं थोड़ा सा निकाल दूंगी खरोंच कर इस तरीके से। ये देखिए आराम से निकल आता है। तो अगर आपको ऐसे ही खाना है तो ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन जूस पीना है ना ठंडा ठंडा तो फिर जूस बनाते हैं बिना मशीन के। अब ये देखिए इस तरीके से कर लिया है स्पून की सहायता से। एक बाउल लिया है, इसमें हमें इस तरीके से ये देखिए पलटते जाना है। और ये देखिए मैं चाकू की सहायता से इसको देखिए निकाल रही हूँ। और इसको देखिए किस तरीके से जूस भी बनाना है। देखिए जो एक्स्ट्रा बीज है उसको निकाल सकते हैं, लेकिन बीज कोई कड़वे वगैरह नहीं होते हैं तो आप ऐसे ही रहने दे सकते हैं। उसका भी मैं तरीका बताऊंगी कैसे हटाना है। और ये देखिए मैंने चाकू की सहायता से थोड़ा सा इसको देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ खोप दिया है, इस तरीके से नीचे तक कर दिया है। तो आसानी से पूरा तरबूज निकल आए बाहर। बाउल में हमें पहले निकालना है इसको, पूरा तरबूज को खाली करना है क्योंकि हमें इसी में पूरा जूस बनाना है।
तो तरबूज का जूस पीना कितना फ़ायदेमंद होता है। सबसे ज़्यादा इस फल में पानी की मात्रा पाई जाती है और तरबूज का जूस पीने से जिसका ब्लड प्रेशर हाई रहता है ना, उसका बिल्कुल सही रहता है। और ये देखिए मैंने यहाँ पर मिक्सर लिया है, इसकी सहायता से इसको देखिए इस तरीके से मथ दिया है। इससे ये जो देखिए बड़ा बड़ा तरबूज है ना, एकदम से महीन हो जाता है और हमारा जूस ना ईजली से देखिए निकल आता है। तो बाउल में मैं देखिए निकाल रही हूँ, जो बड़े बड़े टुकड़े थे वो मैंने अलग कर लिए हैं। उसको भी ये देखिए मिक्सर की सहायता से आप ऐसा ही कर सकते हैं। जितना ज़्यादा इस तरीके से इसको मथ देंगे एकदम से बढ़िया आपका जूस निकलेगा। तो अभी ये सारे बीज वगैरह निकालना है। देखिए इस तरीके से हमें तरबूज को ना सबसे पहले इस तरीके से खाली कर लेना है। तो पूरा इस तरीके से मिक्सर से कर सकते हैं, नहीं तो आप चमचा, चम्मच है, बड़ी स्पून ले सकते हैं, उससे कर सकते हैं। पहले चाकू से आप ए, मतलब उसको नीचे तक खोंच दीजिए। और ये देखिए कितना ज़्यादा इसमें जूस निकला है और जो पीस थे ना वो भी अभी अलग रखे हुए हैं। तो एक तरबूज में ढेर सारा जूस निकलता है, कम से कम चार से पाँच बड़े गिलास निकलता है, मतलब सात से आठ लोगों के जो मीडियम गिलास हैं वो निकल आते हैं इसमें एक तरबूज में। ज़्यादा बड़ा भी नहीं था, ये मीडियम साइज़ का तरबूज है। जो हरा वाला तरबूज होता है ना, इसका जो रस है ना, जूस है ना, बहुत ही मीठा बनता है, मीठा होता है। तब भी ये देखिए डार्क कलर का ज़्यादा नहीं था, तब भी इसका देखिए कलर कितना अच्छा प्यारा आया है। अब मैं यहाँ कर क्या कर रही हूँ, इसको मैं छान रही हूँ, बड़ी छन्नी ले ली है। अब देखिए थोड़ा थोड़ा डालकर तरबूज का ये देखिए इस तरीके से जूस को निकाल लेना है। देखिए एकदम से फ्रेश जूस निकल रहा है, ये देखिए आप देख ही सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको ये देसी जुगाड़, ये वीडियो अच्छा लगे ना तो नीचे एक लाइक का बटन दिया गया, ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो मैंने यहाँ पर ये देखिए रस को निचोड़ के बढ़िया ये देखिए निकाल लिया है, तरबूज को बढ़िया से निचोड़ दिया है। अगर आपके देखिए जो निचोड़ रहे हैं ज़्यादा बड़े-बड़े पीसेस निकल रहे हैं तो आप क्या करिए मिक्सी में भी चला सकते हैं। तो मैं देखिए बिना मिक्सी बिना मशीन के ये देखिए यहाँ पर मैंने जूस बनाकर कर रेडी कर लिया है। और ये देखिए जो तरबूज है ना एकदम से खाली हो गया है। अब तरबूज में किस तरीके से टैप को लगाना है, कैसे इसमें जूस ठंडा ठंडा निकले, वो भी वीडियो पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, चाकू से छोटा सा होल कर रही हूँ। ये देखिए नीचे करना है, ज़्यादा नीचे भी नहीं करना है, एक इंच छोड़ देना है, बस ऐसे करना है जैसे नीचे तक जूस है ना आराम से टैप से निकले। तो यहाँ पर ये देखिए पहले आपको छोटा सा होल करना है, ज़्यादा बड़ा ना हो।
तो छोटा सा मैंने यहाँ पर कर लिया है। ये देखिए जो टैप है ना, आराम से मार्केट में मिल जाती है, नहीं तो देखिए आपके घर में टैप वगैरह लगी है प्लास्टिक की तो कभी-कभी रखी ही रहती है, तो आप इस तरीके से इसमें लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने पहले इसमें थोड़ा सा ये देखिए तरबूज में डाल दिया था तो छेद ना एकदम से गोल हो गया है। अब ये देखिए जो नट है ना लगा रहता है ना, इसको हटा के ये देखिए इस तरीके से फिट कर रही हूँ मैं, और अंदर से भी इसको एडजस्ट करके लगा देना है। ये देखिए कितना बढ़िया ये देखिए फिट हो गई है इसमें टैप, तो कितना बढ़िया लग रहा है। ये देखिए वीडियो बनाने में इतना मज़ा आ रहा था, इतना बढ़िया लग रहा था। देखिए कुछ अच्छा नया जुगाड़ू करो ना काम और एकदम सक्सेस हो जाए तो मज़ा आ जाता है, तो आप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर रेडी हो गया, इतना काम तो हो गया, इसमें टैप लग गई है। अब इसमें जूस को कैसे भरना है, कैसे देखिए रखना है, ये देखिए मैंने यहाँ पर ये देखिए स्टैंड आता है इस तरीके से, और मैंने मिक्सी जार रख दिया क्योंकि ये नीचे रहेगा ना तो पूरा गिलास रख नहीं पाएगा। और ये देखिए जो तब तक मैंने फ्रिज में अच्छे से ये देखिए जूस को ठंडा कर लिया है। तो तरबूज देखिए रख दिया, एडजस्ट कर दिया है, पूरा जूस इस तरबूज में भर दिया है। और इसमें आप आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। तो लाइट चली गई तो मेरे पास आइस क्यूब नहीं था, तो देखिए तरबूज के जूस को और भी बढ़िया बनाया जाए तो मैंने काला नमक डाल दिया है, जीरा डाल दिया है। ऐसे ही पीते हैं ना आप लोग, ऐसे ही मिलता है मार्केट में। तो ये देखिए कितना, ये देखिए बढ़िया हमारा फ्रेश जूस एकदम मीठा बनकर तैयार है। और ये बहुत ही मीठा ये जूस था, इसमें कोई चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ किस तरीके से मैंने इसको एडजस्ट किया है, कैसे बनाया है। तो मैं एक एक स्टेप आपको दिखा रही हूँ वीडियो में। तो आपसे प्यारी रिक्वेस्ट है, वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पर ये देखिए जो मैंने कट किया था उसको ढक दिया है। अब ये देखिए मैंने गिलास रखा है, इसको देखिए खोल रही हूँ, कितना बढ़िया ये देखिए फ्रेश एकदम ठंडा ठंडा कूल कूल ये देखिए तरबूज का जूस बन गया है, मज़ा आ जाएगा पी के। तो है ना देसी जुगाड़, एकदम नया तरीका। ये वायरल वीडियो था, मैंने कहा चलिए इसका पूरा डिटेल में वीडियो बनाकर आपको दिया जाए। तो ये देखिए बन गया है। तो मैंने एकदम स्टेप बाय स्टेप बताया है, इसलिए थोड़ा वीडियो बड़ा हो गया है। तो कोई नहीं, आपको अगर अच्छा लग रहा है वीडियो लाइक करिएगा और प्यारा सा कमेंट करके बताइए ये देसी जुगाड़ आपको कैसा लगा है। तो बस टैप के नीचे लगाइए और ठंडा ठंडा जूस निकाल कर पीजिए। तो जब भी आपका जूस पीने का मन हो, ठंडा ठंडा इस तरीके से इसमें तरबूज में भरा रहेगा रस और टैप के नीचे रखिए गिलास और बस खोलिए और ठंडा ठंडा कूल कूल ये देखिए तरबूज का जूस पीजिए। तो इसमें आप आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। ये देखिए आप भी लीजिए एक गिलास, इस गर्मी में ठंडी ठंडी ड्रिंक हो, जूस हो, मिल जाए तो मज़ा ही आ जाता है। ये देखिए।
तो ये देखिए बिना मशीन ये देसी जुगाड़ का ये देखिए ठंडा ठंडा हमारा तरबूज का जूस बनकर तैयार है। अब बस कोई भी आ जाए, टैप के नीचे लगाइए गिलास और पिलाइए ठंडा ठंडा ये कूल कूल जूस। और ये देखिए मैं जा रही हूँ पीने, तो पीकर बताती हूँ।
बहुत ही टेस्टी बना।
बहुत ही बढ़िया बना था, एकदम मीठा बना था। तो तरबूज मीठे आते हैं, अगर थोड़े से कम मीठे हैं तो आप चीनी भी डाल सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा है, देसी जुगाड़ कैसा लगा है, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। इस देसी जुगाड़ को फैमिली फ्रेंड्स में जरूर शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर।